प्रोग्रामिंग सीखने के लिए हमारे चानल लर्न कोडिंग को सब्सक्राइब करें आज के वीडियो में मैं आपको वाट इस कंप्यूटर से लेके computer generations component characteristics full form input device output device storage device CPU RAM ROM memory इन सभी चीजों को detail में discuss करूंगा इसी एक वीडियो में इसी computer वाले वीडियो में full explanation इसलिए मैंने लिखा है सबसे पहले computer क्या होता है definition से start कर रहें फिर आगे discuss कर रहें computer is an electronic device computer electronic device है electronic device इसे इसलिए कहा गया है क्योंकि यह इलेक्ट्रिक से चलता है इसे चलाने के लिए आपको क्या करना है बिजली देना पड़ेगा अपने घर का power supply करना होगा computer के पास which is developed by चार्ल्स बैबेज नियर बाइ 19th century जो की चार्ल्स बैबेज के दुआरा सब्सक्राइब क्या होता है अभी computer का function क्या क्या है यानि computer काम कैसे करता है क्या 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 काम करता है उसे देखो इसफेग इनपुट के बवाइसे व्हें इस इनपुट का डिõउड से इनपुट को लेता है यानि keyboard और सब्सक्राइब देख लो सबसे पहले तो इनपूट लेगा इनपूट डिवाइस यानि कीसम मांस से आख से इंपूट को यहां पर समझ यह स्वाव किसके ईंपूट को सिदी करता आपके आप के पÚ और मंपीटर बैसे और फिर फिर ब्रिंटर सेकंड क्या होता है कंप्यूटर का वो देखो दो होता है को था हाडवेर और सेकंड होता है सौफ्ट्वेर हाडवेर सौफ्ट्वेर क्या होते हैं इन में क्या डिफ्रेंस है इसके उपर एक वीडियो मैंने बनाया है वो वीडियो आपको इसी वीडियो के उपर में आई बट इंटर यह सभी आटपूट डिवाइस है जहां से आटपूट आता है इस्टोरेज डिवाइस जहां पर अपने डेटा को स्टोर करके रख सकते हैं इसे कंप्यूटर का ब्रेन भी का जाता है ठीक है या दास्त जहां पर यह डेटा इंफोर्मेशन को स्टोर करके रखता है मेम secondary memory वही होता है storage device यह हो गया CPU CPU को तो computer का brain का जाता यही सब कूछ है computer के लिए सब काम यही करता है कि इसके बारे में आगे detail में discuss कर रहे तो यहां पर software को देखिए second component होता है अपना computer का software भी दो पार्ट में एक होता है application software जिसे user के लिए बनाया जाता है जैसे MS Office second केंड होता है सिस्टम सोफवेर जो कि सिस्टम के लिए बना जाता है सिस्टम में यूज किया जाता है जैसे विंडोस हाना ओपरेटिंग सिस्टम लीनेक्स यह सबी चीजे तो अभी हम आपको कैरेस्टिस्टिक्स बता रहें आपने नोटिस किया होगा सबसे पहला होता है इस्पीड इस्पीड कंप्यूटर का बहुत ज्यादा होता है आपने नोटिस किया होगा जब आप कोई काम देते होगे तो बहुत जल्दी यह करके दे देगा आपको सेकेंड होता है एक्क्योरिसी कंप्यूटर अपने रिजल् के रख सकता है इसकी memory बहुत ज़्यादा होती है तीबी में होती है आजकल तो ठीकर टेराबाइट फोर्थ होता है क्विक डिसीजन कंप्यूटर का डिसीजन लेने का capacity है वह बहुत ज़्यादा होता है माली आपका डिटा कंप्यूटर के किसी भी पार्ट में रखा हो आप एक बार कंप्यूटर के सर्च बार में सर्च कर दो वह कहीं न कहीं से उठाके एक सेकेंड में आपको वह डेटा प्रोवाइड कर देगा लास्ट देखो जो कि बहुत ज काम जो राइट ना हो लेकिन कंप्यूटर में सब नहीं होता वह क्या करेगा रिपीटेड काम को उसी स्पीड से उसी एक्वरिसी के साथ रिपीटेड टाइम तक बिना बोर हुए करके दे देता है कमांड पर काम करता है ना कंप्यूटर इसलिए अभी फूल फों देखो कं एक्जाम के लिए बहुत इंपोर्टेंट है या फिर कोई पूछ भी सकता आप से कॉमनली ओप्रेटिंग मसीन प्रपोजली यूजड फोर टेक्नोलोजी एंड एजुकेशनल रिसर्च टेक्नोलोजी और एजुकेशनल रिसर्च के लिए ज्यादा तर यूज होने वाला मस प्रप्रेटिंग अब इसके फूल फॉर्म में दिख सकता है अभी सीपी देखो सीपीव जो की कंप्यूटर का हाट होता है दिल होता है जो कि सारा काम वही करता है इसका फूल फॉम होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जिसका पुल फॉम के उपर मैंने एक सेपरेट वीडियो लेक्चर बनाया है वगडियो इस वीडियो के एंड में अपको मिल जाएगा उसमें आपको यह क्या होता है मैंने डिसकस किया है अभी यहाँ पर देखो हमारा व्सका हैoutम जाएक मुंछ य्दू को अगें तू क्लोजिक यूनिट अगर आपको कोई मैथेमेटिकल टास्क परफॉर्म कराना हो एडिशन सट्रैक्शन मल्टिप्लिकेशन यह फिर दो नंबर को कंपियर करना हो तब वह काम आपका यू करेगा डिस यू का फुल Isto Control यूनिंट। स्ट इसका ना मी देखते क्यों यह कन्वा करके रखता है इसे के ऊपर यह वांपना चलता है अभी हम आपको computer का memory के बारे में बताने जा रहे हैं और generations कितने generations होते हैं वो कब-कब release किये गए थे उसके बारे में आपको चलिए discuss कर रहे हैं अभी आप यहां पे memory देखो तो सबसे पहला देखो hard disk है HDD का मतलब होता है hard disk drive यह secondary memory का अपना एक्जामपल है second देखो RAM random access memory जो कि primary memory का एक्जामपल है third होता ROM read only memory यह भी primary memory है memory दो पार्ट में होता है एक होता primary जो कि यह दोनो primary memory है और यह अपना secondary memory है यह backup storage प्रोवाइड करता है pen drive भी आप लिख सकते हो secondary memory के लिए जो कि बाहर से यूज करते हैं हम लोग यूज करने के ठीक है इसके उपर भी मैंने computer memory को पर एक वीडियो बनाया है वह वीडियो का link में description में आपको नीचे दे दूंगा अभी generations देखो जो कि बहुत ज्यादा important है computer अगर आप पढ़ते हो तो generation आपको जरूर आना चाहिए पहला होता है first generation first generation के लिए core element में vacuum tube technology यूज किया गया था और इसे 1946 में release किया गया था first generation हो गया second generation computer का है transistor core element यूज किया गया था यह ट्रांजिस्टर technology था 1959 अभी आप यह मत बूलना कि first generation कहां से कहां तक था 1946 से ओविसली 1959 तक रहा होगा क्योंकि second जब तक नहीं आया तब तक तो वही रहा होगा अभी थर्ड क्या हो रहा थर्ड जेनरेशन में यूज किया गया इंटीग्रेटेड circuits कोर अलिमेंट था जो कि 1965 में रिलीज किया गया था फॉर्थ जनरेशन कंप्यूटर में लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड circuits को यूज किया गया था कोर अलिमेंट के तौर पर टकनोलोजी के तौर पर इसे 1971 में रिलीज किया गया था और यह तक था उसके बाद अभी फिट जनरेशन चल रहा है जो कि ऑन वर्ट से अभी इस पर काम चल रहा है नंटीग्रेटीफाइब से यही अभी तक है तो computer बहुत ही important होता है आज के real life के हिसाब से भी आपको बता दो कि आप अपना जो smartphone भी android phone भी जो यूज करते होगे तो उसमें भी आप देखो होगे कि वह भी एक mini computer का ही एक्जामपल है ठीक है तो मैंने इस वीडियो में आपको computer के बारे में जितने points आप से count किये थे वह points मैंने आपके साथ detail में discuss कर दिया है अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे share कर दीजिए चानल पर नहीं सब्सक्राइब कर लेजिए